तो हेज़ वेलकम बैक टू माई चैनल यह में गेनी का डेएट है आज तो मंडे है और आज से हमारे कॉलेज को तो छुट्टे अलग चुके है क्योंकि संडे को लाइट लेक्चर था और आज हमारा आमस का वरकाउट है और मैं सुबह सुबह जा रहा हूँ क्योंकि मुझे थ अब देख सकतो है से इदर तो देखेंगे पंप कैसा आता है मैं बेग्दो खलीफ ले लिए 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 पूज़े पता ने क्योंकि सुबह तो उप्राउड ज्यादा रहता इतना पता है एक दो बार गाया था वापीस आया हो क्योंकि वरकाउट कर ने लाने जी आए हेवान के दो अवान के थेखेंगे निए रश्येज़े कर दूज़े बीच्षट करेसे हो हैं थाट करहे हम दो या है यहां मैं रीचर निए पाना। कॉम देखने का भी चाहा होता है, बाइसेब और ट्राइसेब में और आप भी भी है तुम इसका में सीधर जीन के बाद, तब तो के लिए बाए का भी चाहा हुआ, आपक हुआ हुआ है तो वैस अभी वर्कॉड तो हो चुका है अभी हम मैं शॉट्स तो वीडियो तो नहीं ले पाया क्लिप्स क्यूंकि बहुती ज़ाद अभी बज़ गए दस अभी हम जा रहे घर पे यस घर पी जा रहे मील ओट मिल लेंगे ओट बनाना एंड वे प्रोटेन ओट मिल लेंगे फिर अतना काम करने जाएंगे जो कि जिस लिए में सुब्याना है अगर में तो बहुत बड़ी है अभी हो तो अभारत रहे हैं तो गाइस इस इस गूंग तो बे मैं फॉस्ट मिल जिस में की 60 ग्राम स्वोट्स है 220 ग्राम सब बनाना है एंड 100 अमेल्स अप मिल्क एंड वन स्कूप वे ब्रोटन है अभी में नहा के इसको खाने वाला हूं नहाया तो हूं अभी में इसको बना लो क्योंकि वर्काउट तो मैं एसा रेकॉर्ड तो कुछ करने ही पाया तो मैं फूल देव फिटिंगी बनाऊंगा यह मेरा फुर्स्ट मिल है और यह मेरा फुर्स्ट मिल है और इसके साथ में पॉपकॉन लिया हूं चड़ा जो की सीज के पॉपकॉन से काप का अश् विए जिसमें की राइस है पचास ग्राम रॉव है एंड मसुलाग की दाल है ऐंड्ट थीहंडर्ड ग्राम सफ कर्ड तो तो इस इसमाइ नहीं किया क्योंकि मैं रस बाड़न वाला हूं इसके लिए में एक डेडिकेड फुल्ड दया फिर्टिंग बनाने वाला हूं full day of eating yes so let's enjoy it so guys this is my last meal of the day यह ब्रेड और जो मैंने थर्ड मिल में खायते वो ब्रेड वो दोनों मिला के 250 ग्राम्स है and 12 eggs है जिसमें की 5 होल है and 5 whites remaining 7 whites है and थोड़ा sauce है sauce के तो मैं काउंड ने करूंगा क्यूंकि बानाते वक्ती मेरे कैलरी बर्न हो जाते है तो that's it तो मैं इसको भी खाऊंगा मिलते अगले विडियो में